Namskar dosto, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मेरा नाम है Rishi Rishikesh हम बात करने वाले हैं bihar board inter admission 2021 के बारे में। दोस्तों, bihar board inter admission 2021 का जो थर्ड मेरिट लिस्ट होता है, यानी कि आखिरी जो मेरिट लिस्ट होता है, उसका डेट यहाँ पे जारी कर दिया गया है। अगर आप लोगों का सेकेंड मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया था तो थर्ड मेरिट लिस्ट आप लोगों का किस दिन जारी होने वाला है, और अगर थर्ड मेरिट लिस्ट में आप लोगों का नाम आता है तो कब से कब तक आप लोग एडमिशन करवा सकते हैं, उसके बारे में भी यहाँ पे जो है ऑफिशियल जानकारी दे दिया गया है। bihar board की तरफ से ऑफिशियली नोटिस जारी करके जानकारी दिया गया है कि किस दिन आप लोगों का अंतिम मेरिट लिस्ट यहाँ पे जारी होने वाला है और कब से कब तक आप लोग एडमिशन करवा सकते हैं। साथ में हम आपको यहाँ पे जानकारी देने वाले हैं कि अगर आप लोगों का लास्ट मेरिट लिस्ट यानी कि तीसरा मेरिट लिस्ट में भी नाम नहीं आता है तो आप लोगों का एडमिशन किस प्रकार से होगा, किस तरीके से आप लोगों को एडमिशन यहाँ पे करवाना होगा। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक का देखते रहिए। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर सब्सक्राइब बटन दबा के हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को, जितना उसको शेयर कीजिए ताकि और भी लोग को जानकारी मिल सके। चलिए शुरू करते हैं अपना आज के वीडियो।
तो जैसा कि आप देख पाओ दोस्तों, मेरे पास जो यहाँ पे नोटिस पड़ा हुआ है जो कि bihar board की तरफ से ऑफिशियली जारी किया गया है। ये जो हमारे पास है ये शॉर्ट नोटिस है और ये जो है हमारे पास लॉन्ग नोटिस यहाँ पे जो है पड़ा हुआ है। तो दोनों नोटिस हमारे पास जो यहाँ पे पड़ा हुआ है, यहाँ पे आप देख पाओ दोस्तों जानकारी दिया जा रहा है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा सत्र 2021-23 के लिए राज्य के इंटरमीडिएट स्तर की शिक्षा प्रदान करने वाले शिक्षण संस्थान में ग्यारहवीं कक्षा में नामांकन हेतु तृतीय चयन सूची यानी कि आप लोगों का थर्ड सिलेक्शन लिस्ट जो होता है वो दिनांक 27/9/2021 को जारी किया जाएगा। यानी कि कल जो है आप लोगों का लिस्ट यहाँ पे जारी किया जाएगा। अगर आप लोगों का सेकंड मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आया था तो ये जो है अंतिम मेरिट लिस्ट होता है, यानी कि तीन मेरिट लिस्ट यहाँ पे जारी होता है, तो लास्ट मेरिट लिस्ट में आप लोगों का नाम आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे जानकारी दिया गया दोस्तों कि तृतीय चयन सूची के आधार पर शिक्षण संस्थान में नामांकन दिनांक 27/9/2021 से लेके 1/10/2021 तक किया जाएगा। यानी कि अगर आपका जो है यहाँ पे थर्ड मेरिट लिस्ट में नाम आता है तो 27 तारीख से लेके आप 1 तारीख तक यहाँ पे जो है एडमिशन करवा सकते हैं। हालांकि हो सकता है कि थोड़ा सा इसका डेट जो है बढ़ाया जाए, लेकिन आपको जो यहाँ पे 1 तारीख तक एडमिशन करवा लेना होगा। शिक्षण संस्थान के प्रधान अपने संस्थान की तृतीय चयन सूची के आधार पर नामांकित विद्यार्थियों के विवरण को अंतिम रूप से अर्थात दिनांक 2/10/2021 तक OFSS portal पर जो यहाँ पे अपडेट करना सुनिश्चित करेंगे। यानी कि अगर आप जो यहाँ पे एडमिशन 1 तारीख तक ले लेते हैं तो 2 तारीख तक आप लोगों का जो यहाँ पे डिटेल होगा वो जो है bihar board की वेबसाइट पे जो है यहाँ पे अपडेट करने के लिए बोला जा रहा है। उसके बाद यहाँ पे बताया दोस्तों कि तृतीय चयन सूची के आधार पर नामांकन प्रक्रिया पूरी होने के बाद स्पॉट नामांकन यानी कि स्पॉट एडमिशन के लिए अवसर प्रदान किया जाएगा। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अगर आप लोगों का जो है यहाँ पे थर्ड मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आता है, जो कि लास्ट मेरिट लिस्ट होता है, तो आप जो यहाँ पे स्पॉट एडमिशन के माध्यम से यहाँ पे एडमिशन करवा सकते हैं।
इस पे मैंने जो है एक प्रॉपर वीडियो पहले से बना रखा है, लेकिन कल जब यहाँ पे जो है थर्ड मेरिट लिस्ट जारी होगा उसके बाद भी मैं जो है एक स्पॉट एडमिशन पे आप लोगों को वीडियो बनाकर जानकारी दूंगा कि स्पॉट एडमिशन होता क्या है और किस तरीके से आप लोग जो है यहाँ पे स्पॉट एडमिशन करवा सकते हैं। वैसे मैंने जो यहाँ पे वीडियो पहले से भी अपलोड कर रखा है, आप जाकर उसको भी देख सकते हैं जो अभी आप लोग को थंबनेल दिख रहा होगा। तो अभी जो यहाँ पे स्पॉट एडमिशन का डेट जारी नहीं किया गया है कि किस दिन से आप लोगों का स्पॉट एडमिशन शुरू किया जाएगा, लेकिन यहाँ पे बताया जा रहा है कि तृतीय चयन सूची यानी कि थर्ड मेरिट लिस्ट का जब यहाँ पे काम खत्म हो जाएगा उसके बाद आप लोगों का जो है स्पॉट एडमिशन का प्रक्रिया जो यहाँ पे शुरू किया जाएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे जो है अपडेट जारी किया गया है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेट बताया गया कि तृतीय चयन सूची की जारी करने के बाद यहाँ पे नामांकन की तिथि जो है सत्ताईस नौ दो हज़ार इक्कीस से एक दस दो हज़ार इक्कीस तक होगा और ये सारा जानकारी यहाँ पे जो है दिया गया है। अगर आप जो है दोनों नोटिस पढ़ना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोग को जो है यहाँ पे पोस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे आप लोग को ये नोटिस और ये नोटिस दोनों देखने को मिल जाएगा। आप वहाँ से जो है दोनों नोटिस को पढ़ सकते हैं। तो इस तरीके से आप लोग का नोटिस जारी किया गया है। अगर आप लोग का तीसरा मेरिट लिस्ट में भी नाम नहीं आता है तो आप लोग जो यहाँ पे स्पॉट एडमिशन के माध्यम से यहाँ पे एडमिशन करवा सकते हैं।
आशा करते हैं दोस्तों कि हमने आपको जानकारी दे दिया है कि किस दिन आप लोग का थर्ड मेरिट लिस्ट जारी होने वाला है और अगर थर्ड मेरिट लिस्ट में आप लोग का नाम आता है तो कब से कब तक आप लोग एडमिशन करवा सकते हैं, और अगर आप लोग का थर्ड मेरिट लिस्ट में नाम नहीं आता है तो किस प्रकार से आप लोग का एडमिशन होगा वो भी मैंने आपको यहाँ पे बता दिया है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए धन्यवाद।